Hello friends, income tax के केसेस की सीरीज में आज जो केस हम डिस्कस करेंगे उस केस का नाम है Inox Wind Energy Limited versus Additional Commissioner of Income Tax. ये केस 454 ITR page number 162 पर रिपोर्ट हुआ। मैटर GUJARAT HIGH COURT ने डिसाइड किया और इस केस का जजमेंट 31 जनवरी 2023 को आया। फ्रेंड्स, जैसा कि हम जानते हैं कि ये एक सेटल्ड लॉ है कि यदि कोई कंपनी अमलगमेट हो चुकी है तो उस कंपनी के नाम में यदि कोई ASSESSMENT की जाती है तो वो ASSESSMENT जो है वो नल एंड वाइड होगी। लेकिन ये एक असेसी की जिम्मेदारी बनती है कि जब कंपनी अमलगमेट हो जाए तो इसकी जानकारी असेसी जो है वो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को जरूर दे। हालांकि जब कंपनी अमलगमेट होती है तो ऐसी परिस्थिति के अंदर इनकम टैक्स डिपार्टमेंट से भी नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट लिया जाता है, लेकिन फिर भी ये असेसी की जिम्मेदारी है कि यदि कंपनी अमलगमेट हो गई है तो उसकी इंफॉर्मेशन इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को दी जाए। प्रेजेंट केस के अंदर जो फैक्ट्स हैं वो इस तरीके से हैं कि असेसी को जब section 143 सबसेक्शन 2 का नोटिस दिया गया उस वक्त कंपनी अमलगमेट नहीं हुई थी, लेकिन नोटिस इशू करने के बाद फ्यूचर डेट पर कंपनी की अपॉइंटेड डेट अमलगमेशन की तय कर दी गई। इस केस के अंदर जो असेसी को नोटिस इशू हुआ वो 23 सितंबर 2019 को हुआ और 25 जनवरी 2021 का ऑर्डर आया जिसमें कंपनी को जो अमलगमेट कर दिया गया 1 अप्रैल 2020 से कर दिया गया। कहने का मतलब जो अपॉइंटेड डेट थी वो नोटिस इशू होने के बाद थी। जब ASSESSMENT प्रोसीडिंग्स चल रही थी तब असेसी ने दो बार इनकम टैक्स ऑफिसर को यह इंटीमेट किया कि हमारी कंपनी अमलगमेट हो चुकी है। असेसिंग ऑफिसर को ईमेल के द्वारा भी यह इंटीमेट किया गया कि कंपनी अमलगमेट हो चुकी है। असेसिंग ऑफिसर ने उसके बावजूद भी असेसी को शो कॉज नोटिस इशू किया एडिशंस करने का। शो कॉज नोटिस इशू होने के बाद भी असेसी ने लर्नेड असेसिंग ऑफिसर को इंटीमेट किया कि हमारी कंपनी अमलगमेट हो चुकी है और जो कंपनी अमलगमेट हो चुकी होती है उसके नाम में ASSESSMENT नहीं की जा सकती। लेकिन इतनी बार इंटीमेट करने के बाद भी असेसिंग ऑफिसर ने Amalgamated Company के नाम में ASSESSMENT कर दिया।
जब ये मैटर GUJARAT HIGH COURT के पास पहुंचा तो GUJARAT HIGH COURT ने ये कहा कि एक Amalgamated Company एग्जिस्टेंस में नहीं होती, असेसी की ज्यादा से ज्यादा जिम्मेदारी जो बनती है वो इस बात की बनती है कि वो इनकम टैक्स ऑफिसर को इंटीमेट करे कि कंपनी अमलगमेट हो चुकी है। इस केस में यह भी प्रश्न उठा कि जो नोटिस इशू किया गया था वो अमलगमेशन के डेट से पहले किया गया था। जो अमलगमेशन का ऑर्डर आया था, अमलगमेशन का जो ऑर्डर आया था वो 25 जनवरी 2021 को आया था, जबकि जो section 143 सबसेक्शन 2 का नोटिस इशू कर दिया गया वो 2019 में किया गया। लेकिन यदि ASSESSMENT का नोटिस अपॉइंटेड डेट से पहले भी इशू कर दिया गया है, उसके बावजूद भी ASSESSMENT जो है वो Amalgamated Company के नाम में नहीं की जा सकती यदि असेसी ने ड्यूली इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को अमलगमेशन के बारे में इन्फॉर्म कर दिया। फ्रेंड्स, ये केस बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये बात तो बिल्कुल क्लियर है कि यदि कंपनी पूरी तरीके से अमलगमेट हो चुकी है और उसके बाद यदि कोई नोटिस आता है तो उस नोटिस के बारे में तो कोई डाउट है ही नहीं कि वो नोटिस नल एंड वॉइड है। लेकिन कुछ ऐसे केसेस भी हो सकते हैं जब नोटिस जो है वो अपॉइंटेड डेट से पहले इशू किया गया, लेकिन यदि असेसी असेसिंग ऑफिसर को इंटीमेट कर देता है कि मेरी कंपनी अमलगमेट हो चुकी है, तो उसके बाद ASSESSMENT भी Amalgamated Company के नाम में नहीं की जा सकती। फ्रेंड्स, ये केस बहुत इंपॉर्टेंट है उन सब केसेस को डील करने के लिए जहां पे कंपनी अमलगमेट हो चुकी होती है और फिर ASSESSMENT जो है वो Amalgamated Company के नाम में की जाती है। वीडियो के अंत में एक बार फिर मैं केस का नाम रिपीट कर रहा हूं। केस का नाम है Inox Wind Energy Limited versus Additional Commissioner of Income Tax और ये केस 454 ITR page number 162 पर रिपोर्ट हुआ। मैटर GUJARAT HIGH COURT ने डिसाइड किया और इस केस का जजमेंट 31 जनवरी 2023 को आया। Thank you friends.